मैं तेरे नसीब का बारिश नहीं जो तुझ पे बरस जाऊं, तुझे तकदीर बदलनी होगी मुझे पाने के लिए। हम लोग अगर सही दिशा में सही तरीके से अथक मेहनत करेंगे तो हम लोगों को सफलता अवश्य मिलेगी। Current Shiksha में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम 25 अक्टूबर का Current Affairs शॉर्ट नोट्स के माध्यम से रिवाइज करने वाले हैं। आइए आज की शुरुआत करते हैं। अगर आप लोग इसका पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप लोग को ऐसे ही शॉर्ट्स में करंट अफेयर रिवाइज होता रहेगा। और इस चैनल के माध्यम से आप सभी लोगों को कंप्लीट जीएस भी यहाँ पर शॉर्ट नोट्स के माध्यम से रिवाइज कराई जा रही है, तो आप लोग उसको भी जरूर देखिए। आज का पहला क्वेश्चन है, हार्वर्ड लॉ स्कूल ने वैश्विक नेतृत्व के लिए पुरस्कार से किसे सम्मानित किया है? यहाँ पर इन्होंने डी वाई चंद्रचूड़, जो कि भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं, इनको यह अवार्ड दिया गया है। और डी वाई चंद्रचूड़ भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश हैं और इनका कार्यकाल 2024 तक नवंबर तक चलेगा, तो आप लोग इसको ध्यान रखें। सेंट्रल बैंक के governor of the year award से शक्तिकांत दास जी को सम्मानित किया गया है और ये भारत के 25वें आरबीआई के गवर्नर हैं। आरबीआई के 25वें गवर्नर शक्तिकांत दास जी हैं। इनको central bank governor of the year award से सम्मानित किया गया है। गुजरात हाईकोर्ट की महिला मुख्य न्यायाधीश जे सुनीता अग्रवाल जी बनी हैं। सेम सेक्स मैरिज से संबंधित विवाद में कुल कितने न्यायाधीश थे? यहाँ पर 5 न्यायाधीश थे जिन्होंने 3-2 से फैसला किया है और इसको इन्होंने इसकी विवाह की अनुमति नहीं दी है। 1774 में कोलकाता में स्थापित सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश एलिजा एम्फे थीं। किस केस विवाद में कहा गया है कि समलैंगिक अपराध नहीं है, समलैंगिकता अपराध नहीं है? तो ये नवतेज कौर केस 2018 में आया था, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि homosexuality is not a crime, समलैंगिकता अपराध नहीं है। नेक्स्ट है, चौथे हांगझाऊ एशियाई पैरा खेलों के उद्घाटन समारोह में भारतीय दल के ध्वजवाहक कौन हैं? यहाँ पर दो लोग ध्वजवाहक हैं। पहले पारुल परमार जो कि शटलर हैं, इनका खेल है बैडमिंटन। अमित सरोहा ये थ्रोवर हैं और ये दोनों लोग भारत की तरफ से यहाँ पर ध्वजवाहक हैं। नेक्स्ट है, अंकुश धामा एथलेटिक्स पुरुष 5000 मीटर टी इलेवन में गोल्ड मेडल इन्होंने जीता है। निषाद कुमार एथलेटिक्स पुरुष, पुरुष ऊंची कूद टी फोर्टी सेवन में गोल्ड मेडल जीता। शैलेश कुमार एथलेटिक्स पुरुष ऊंची कूद टी सिक्सटी थ्री में गोल्ड मेडल। प्रणाम शूरमा एथलेटिक्स पुरुष club throw F fifty one category यहाँ पर गोल्ड मेडल जीता है। जो यहाँ पर ये दिया हुआ है थ्रो फिफ्टी वन एफ, ये सब इनकी कैटेगरी हैं।
अवनी लेखरा जो कि शूटर हैं, इन्होंने are to महिलाओं की 10 मीटर एयर राइफल में गोल्ड मेडल जीता है। इन्होंने पिछली बार भी गोल्ड मेडल जीता था, इस बार भी इन्होंने गोल्ड मेडल जीत लिया है। अवनी लेखरा, आप लोग ध्यान रखें। प्रवीण कुमार एथलेटिक्स पुरुष ऊंची कूद टी फोर्टी टी सिक्सटी फोर में गोल्ड मेडल इन्होंने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और मलेशियाई सेनाओं ने कौन सा अभ्यास प्रारंभ किया है? यहाँ पर हरिमऊ शक्ति अभ्यास भारत और मलेशिया के बीच में आयोजित किया जा रहा है। सिम्बेक्स 2023 अभ्यास का आयोजन भारत और सिंगापुर के बीच में किया जाता है। जायद तलवार द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास भारत और यूएई के बीच में होता है। सत्ताईसवें मालाबार नौसैनिक अभ्यास का मेजबान देश ऑस्ट्रेलिया यहाँ पर था। यहाँ पर क्वाड देशों के जो देश हैं जिसमें कि ऑस्ट्रेलिया, जापान, यूएसए और भारत शामिल है, इनके मध्य यह अभ्यास किया जाता है जिसका नाम मालाबार है और इस बार इसका आयोजन पहली बार ऑस्ट्रेलिया में किया गया है। भारतीय नौसेना द्वारा साल्वेक्स अभ्यास का आयोजन भारत और यूएसए के बीच में किया गया है। नोमैडिक एलिफेंट सैन्य अभ्यास भारतीय सेना ने भारत और मंगोलिया के साथ में हुआ है। नेक्स्ट है, विश्व का सबसे बड़ा कपड़ा सम्मेलन भारत टेक्स्ट 24 का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? इसका आयोजन नई दिल्ली में किया जाएगा। इसका आयोजन भारत मंडपम और यशोभूमि जो कि हाल ही में कन्वेंशन सेंटर बनाए गए हैं उसमें किया जाएगा। भारत मंडपम की बात करें तो इसमें हाल ही में जी ट्वेंटी समिट का भी आयोजन किया गया था। एससीओ 2023 का अध्यक्ष भारत था और एससीओ सम्मेलन 2023 में ईरान को एससीओ का नौवां सदस्य बनाया गया है। जी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस का अध्यक्ष भारत था। इसका आयोजन 9 से 10 सितंबर नई दिल्ली में किया गया था। जी ट्वेंटी की theme one earth one family one future थी और जी ट्वेंटी को अब जी ट्वेंटी वन कहा जाएगा क्योंकि इसमें अफ्रीकन यूनियन को जी ट्वेंटी का नया सदस्य बनाया गया है। अंतर्राष्ट्रीय कॉफ़ी सम्मेलन इस साल बेंगलुरु भारत में आयोजित किया गया है। आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 का आयोजन भारत में किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधिकारिक जिला स्तरीय पेड़ फूल पक्षी घोषित करने वाला भारत का पहला जिला कौन सा है? यहाँ पर पहला जिला है जिसने पेड़ फूल पक्षी अपने जिले के घोषित किए हैं। इसका नाम है कसारकोड जिला केरल का है। जिले के आधिकारिक वृक्ष कांजीरभ को घोषित किया गया है। जिले की पक्षी वाइट बेलिड she hawk को यहाँ पर घोषित किया गया है। जिला फूल पेरिया पोलाथाली यहाँ पर इसको घोषित किया है। यहाँ पर जो प्रजाति है सॉफ्ट शैल कछुए, इसको स्थानीय नाम भीमनामा है, इसको भी घोषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने कैसरे हिंद नामक तितली घोषित किया है? तो ये अरुणाचल प्रदेश ने कैसरे हिंद नामक तितली को राज्य तितली घोषित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाड़ा हब्बा दस दिवसीय दशहरा महोत्सव का आयोजन कहाँ हुआ है? इसका आयोजन मैसूर प्रांत कर्नाटक में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अबू धाबी मास्टर 2023 में महिला वर्ग का एकल खिताब किसने जीता है? यहाँ पर उन्नति हुड्डा ने गोल्ड मेडल जीता है और शामिया इमाद ने सिल्वर मेडल जीता है और ये दोनों भारतीय हैं। और जो ये टूर्नामेंट है ये बैडमिंटन से संबंधित है। कनाडा ओपन लक्ष्य सेन ने जीता है। विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप कोपेनहेगन में आयोजित की गई थी। नेक्स्ट है कोरिया ओपन और इंडोनेशिया ओपन और उन्नीसवें एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल यहाँ पर सात्विक और चिराग की जोड़ी ने जीता है। मलेशिया मास्टर्स 2023 एच प्रणय ने जीता। ओरलियांस ओपन 2023 प्रियांशु राजावत ने जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोटक महिंद्रा बैंक का नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? यहाँ पर अशोक वासवानी जी को यहाँ पर कोटक महिंद्रा बैंक का नया सीईओ नियुक्त किया गया है और ये उदय कोटक के स्थान पर नियुक्त किए गए हैं। इंपीरियल बैंक की स्थापना 1921 में हुई थी। आरबीआई की स्थापना किस अधिनियम से हुई है? तो इसकी स्थापना 1934 के एक्ट के द्वारा 1 अप्रैल 1935 को इसकी स्थापना की गई थी। आरबीआई का राष्ट्रीयकरण 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। नाबार्ड की स्थापना किस समिति की सिफारिश पर हुई थी? नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई 1982 को शिवरमन समिति की सिफारिश पर की गई थी। सिडबी का मुख्यालय लखनऊ में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिवंगत हुए बिशन सिंह बेदी का संबंध किससे था? इनका संबंध क्रिकेट से था। दिवंगत एम एस स्वामीनाथन का उपनाम भारत के हरित क्रांति के जनक के रूप में हम लोग इनको याद करते हैं। सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक जिनका निधन हाल ही में हुआ है, इनका नाम वेदेश्वर पाठक है। दिवंगत नृत्यांगना कनक रैले का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से था? इनका संबंध मोहिनी अट्टम से था। दिवंगत सरबजीत सिंह पटेल का संबंध किस क्षेत्र से था? इनका संबंध महाभारत जो बनी थी उसमें इन्होंने शकुनी मामा का रोल प्ले किया था। दिवंगत सलीम दुर्रानी का संबंध क्रिकेटर क्रिकेट से था। दिवंगत गॉर्डन मूर ने किस कंपनी की स्थापना की थी? इन्होंने इंटेल कंपनी की स्थापना गॉर्डन मूर ने किया था। नेक्स्ट है, भारत और मध्य एशियाई देशों में एनएसए की बैठक कहाँ हुई है? इसका आयोजन कजाकिस्तान में किया गया है। भारत की तरफ से भारत के एनएसए अजीत डोभाल ने इस सम्मेलन में भाग लिया है। I hope आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों का कोई सुझाव हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। इसका पीडीएफ आप लोग को टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा, वहाँ पर आप लोग इसको ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें। धन्यवाद। जय हिंद।